Hi everyone, welcome in this chemistry class and आज हम पढ़ेंगे atomicity and types of molecules. Atomicity क्या होता है एंड कितने टाइप्स के मॉलिक्यूल्स होते हैं। Atomicity हमारा होता है कोई मॉलिक्यूल्स है उसमें कितने atoms प्रेजेंट है, कितने एटम से मिलकर के वो बना है, वही हो जाएगा उसका atomicity. तो atomicity का डेफिनेशन हमारा क्या हो जाएगा, the total number of total number of atoms present in a molecule. किसी मॉलिक्यूल्स में कितने एटम प्रेजेंट है वही हो जाएगा उसका atomicity. अब हम देखेंगे types of molecule. Types of molecule कितने, मेनली हम फोर या फाइव कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट हमारा क्या हो जाएगा, monoatomic. सेकंड हो जाएगा हमारा diatomic, थर्ड हो जाएगा हमारा triatomic, फोर्थ हो जाएगा टेट्राएटॉमिक। टेट्रा या फिर हम डायरेक्ट पॉली में भी इसको इंक्लूड कर सकते हैं, टेट्रा एटॉमिक। देन हो जाएगा हमारा पॉलीएटॉमिक। ठीक है, थ्री से ज़्यादा आएगा तो पॉलीएटॉमिक के कैटेगरी में हम उसको रख देंगे। monoatomic का मतलब क्या होगा, मोनो का मतलब क्या होता है, वन। ठीक है, जो सिंगल एटम के रूप में एग्जिस्ट करता हो उसको हम बोलेंगे monoatomic. फॉर एग्जांपल हमारे noble gases helium, neon, argon, krypton, radon, ये सब के सब हमारे क्या होते हैं, monoatomic होते हैं। ये सिंगल एटम में एग्जिस्ट करते हैं, सिंगल एटम के रूप में, तो इसको हम बोलते हैं monoatomic. अब diatomic क्या होता है, डाई का मतलब क्या होता है, टू, मतलब जो एटम होंगे वो सिंगल नहीं होगा, टू एटम्स होंगे साथ में। जैसे हमारे एग्जांपल्स लेते हैं H two, H two molecule, O two molecule, N two molecule, then हमारा हो गया halogens C L two, B R two, I two. तो ये सब हमारे क्या हो जाएंगे, diatomic, टू एटम्स है। देखिए यहाँ पे टू एटम्स है, ओ टू, ये भी सब के सब हमारे क्या है, टू एटम्स है, तो इसको हम बोलेंगे diatomic. Triatomic, ट्राई का मतलब क्या होता है, three. For example ozone, ozone हमारा थ्री ओ, ओ molecule से मिल, ओ एटम से मिलके बना होता है। यहाँ पे तीन एटम है किसके, ऑक्सीजन के, ओजोन, तो ये हो जाएगा triatomic. टेट्रा मीन्स क्या होता है, four. For example P four, ये हमारा क्या है, टेट्रा एटॉमिक, फोर एटम है यहाँ पे फॉस्फोरस के। पॉली में आ जाएगा हमारा एसिड सल्फर का, देन हम ले सकते हैं H two S O four, H three P O four, ये सब कैसे आप हमारे क्या है, मॉलिक्यूल्स हैं। अब इसमें कितने एटम्स हैं उसको हम काउंट करेंगे तो हो जाएगा हमारा पॉलीएटॉमिक। चलिए अभी हम निकालते हैं atomicity कैसे निकालेंगे। ये हो गया हमारा कैटेगरी कि कितने टाइप्स के मॉलिक्यूल्स होते हैं या फिर atoms होते हैं।
सपोज हमें निकालना है H two S O four में atomicity, तो कैसे निकालेंगे H two S O four. तो करना क्या है हमें, टोटल नंबर ऑफ एटम, क्या लिखे हम, total number of atom present in a molecule, ठीक है। तो हाइड्रोजन के कितने एटम है यहाँ पे, टू, प्लस सल्फर का कितना एटम है, वन, ऑक्सीजन के कितना एटम है, फोर, टोटल कितना हो गया हमारा फोर फाइव टू सेवन। तो यहाँ पे atomicity जो आ जाएगी वो आ जाएगी seven. For example H two O, तो क्या हो जाएगा, टू एटम है यहाँ पे हाइड्रोजन के, वन एटम है ऑक्सीजन का, आ जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा ट्राई एटॉमिक। चलिए H three P O four का निकालते हैं, फॉस्फोरिक एसिड का कैसे निकलेगा, थ्री एटम है यहाँ पे हाइड्रोजन के, प्लस वन एटम है फॉस्फोरस का, प्लस फोर एटम्स हैं यहाँ पे हमारे किसके, ऑक्सीजन के, टोटल कितना आ जाएगा हमारा एट, इसकी atomicity आ जाएगी एट। तो ये हमारा क्या है, पॉलीएटॉमिक, पॉलीएटॉमिक, ये क्या हो जाएगा ट्राई एटॉमिक। तो आई होप आपको समझ में आया होगा atomicity kaise nikale हैं, कितने टाइप्स के मॉलिक्यूल्स एटम यहाँ पे होते हैं।